आज हमारा टॉपिक है बैलेंस निचर बैलेंस के उपर आज हम अपना टॉपिक लेकर आ ilay क्या होता है बैलेंस का मतलब क्या है हर जगया एक संबंध होता है जैसे सुख दुख अगर सुख क अगर सुख् दुख सुख ही होगा तो आप दुख को भूल जाएंगे जब दुख होगा दुखा जाएगा तो उसको आप बचा नहीं पाएंगे इसलिए इसका बैलेस होजोरी है लाइफ के अंदर अगर सुख आता रहे हमें उसकी कदर नहीं होगी जब थोड़ा सा दुख आया तो उसके बाद सुख की भी कदर पता चलेगी हमारे जीवन में कई ऐसी चीज़ी हैं जिने बैलेंस के साथ चलाना पड़ता है चाए वै सुख दुख हो उता चड़ाव हो हसी गम हो तो फाइनली हम यही बताना चाहते हैं आपको लाइफ में सुख दुख अच्छा बूरा उचा नीचा गरीब चटान पहाड चटान खाई इस सारी आपस में मिल जुली हैं जैसे बगवान किसी intelligent आत्मी का निर्मान करता है तो उसके intelligent के साथ वह बेब कम दिमाग वालों का भी निर्मान करता है ताकि नीचर में balance बना रहे कोई ज्यादा अमीर है तो उसके accordingly लोग उतने गरीब भी होंगे तो भवान शिरिकेशन ने गीता के अंदर बे बताया है कि यदि कोई दुखी है तो उसके एकॉडिंग जितना लोग दुखी है उसके एकॉडिंग लोग खुशी भी है मलब नेचर ने अपना बैलेंस बनाए होगा है हर चीज के अंदर तो उतंसे कहता है कि लाइप में हमेशा हमें अपको ना अपना बैलस बनाना पड़ता है लाइप है लाइप की तराजुकि तरह करना होता है जैसे तराजुछ ले रहे हैं आज क्यों कि तरह को Yup जैसे हम सांस ले रहे हैं सांस थोना यहां ज् JULID तो जैसे आप सोचने हों सांस है वो संस हो जाएगी किसी नदर बाजा खोल दिया मीज़िश की ब develop है तो वह कहता हैं जब आपके पास है टान मतलब कि आप से परेंट के अंदर पोग। प्रेंट के पेंदर आओगे तो आप अपनी लाइफ में बैलन्स कर सकते हो ति आप जिसे एक सिख्य के दो पहलू होते है एक हैट है टेल है बड़ मैंज की तरफ जाऊगे तो आप दुख को बूल जाऊगे तो दुख की और जाऊगे तो आपको सुक नहीं आ रहता है तो मन कर सकते हैं जिससे हमें लाइप में बहुत जादा बैनिफेट हो तो सबसे बड़ी बात है कि लोग सुस्ते हैं कि हम आग बन करके बैठ जाते हैं वह मेडिटेशन है मेडिटेशन हो रही है आप आग बन पर जाओगे इम्यून सिस्टम आपका भी वीक पर जाता है तो हमें सिंपल सी बात है कि मेडिटेशन कब करनी चाहिए कैसे करनी चाहिए यह दो तीन तरीके हैं मेडिटेशन करने के यह आपकी बोड़ी में बहुत ज्यादा सेक्ष्वल एनर्जी है तो आपको उस वक्त मेड महिस्यादा करने काई और पर जाओ यह दो आकिक टिल्चिक करने ट जाव शुक्त में चाहिए अदया निए जबन करने इस तेह जाई में आपकी जो बोड़ी की सेक्ष्वल एक तहरा इनर्जी करन जो प्टव गटगरा इस विए नर्जी बहुत ज्यादा की स्टेज में ओ आग्या चक्र ले लेगा आग्या चक्र बहुत जादा स्टॉंग हो जाएगा तो आप मलब आपकी आपकी बात मानने लग जाएगा तो अपनी यह जो एनर्जी है वो अपने में एक दो बार आपके पास आती है जो सेक्स्वल अनर्जी है तो बट लोग इसको मिस्यूज कर लेते हैं तो वो मिस्यूज हमें नहीं करना चाहिए उस वक्त आपको मेडिटेशन करनी है मेडिटेशन का तरीका हमने बता दिया कि साहा दियान अपने मत्य के बीच में ले जाओ और कुछ सोचों मत इससे क्या हो सब्सक्राइब करना चाहिए तो अपने नाभी के उपर ले जाओ और कुछ मत सोचों अराम से बैठो गर्दन सीदिये रखो नाभी के उपर लेके जाओगे तो क्या होगा कि जो नाभी है ऑपकी एनर्जी नहीं करेगी बट आपको सांथ कर देगी एपका इम्यून सिस्टम भी वीक नहीं होगा कुछ नहीं होगा जो सारा सेक्षियल नर्जी है वो आपके दिमाग की बर्द्च जाएगी और दिमाग जाना स्टॉंग बजाएगा तो यह जो टेकनीक्स हैं यह हम आपको बाई एक्सपीरिंस बता रहे हैं कोई ऐसा नहीं है कि यह बुक से पढ़के बता रहे हैं तो इसमें तीन टेकनीक आपको बताई है तो बैलेंस मेडिरेशन जो लास से की है जो बहुत पर अजाएगा बंदा राइट लेप्ट वाली आ जाओ और अराम से बैठ जाओ यह आप रोज भी कर सकते हो तो कैसी लगी आपको यह अपनी लास से की मेडिशन टेकनीक बैलेंस मेडिशन तो इसके बारे में हमें जूर लिखिए थैंक यू फॉर लिसनिंग प्लीज लाइक सब्सक्राइब यह आपको और भी इसे रिलेट बास्टाङिक प्लीज न've की स्टाइब यह आपको नवपर की संब्सक्तालर से लाइक की जापको और उनना की लाइक की से लावय का से होगтор disputeस्व प電 का मेडिशन बावर इसे भी कंट बा़शन प्लीजिशन प्लीजिए को। प्लीजिच खलीजिव यह वंखको आपको